हेलो स्टूडेंट्स, आज 10 जनवरी 2019 है और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूं। जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, डेली सबसे पहले करंट अफेयर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरह के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आज के करंट अफेयर का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। करंट अफेयर के साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे वे सभी हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के बाद पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण मंत्रालय ने किस मासिक पत्रिका का हाल ही में विमोचन किया है? क्या नाम है इस पत्रिका का? जल चर्चा। ऑप्शन ए राइट आंसर है। यह एक मासिक पत्रिका है, ध्यान रखिए। जल संरक्षण का बढ़ावा तथा इसके प्रति जागरूकता फैलाने हेतु इस पत्रिका को लॉन्च किया गया है। इस तरह से इस मंत्रालय की यह तीसरी पत्रिका है। इसके पहले इस मंत्रालय की दो पत्रिकाएं ऑलरेडी प्रकाशित होती हैं, उनका नाम क्या है? नमामि गंगे तथा जलांश। अब यहाँ पे केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण मंत्रालय जो आप सुने हैं, इसके मंत्री कौन है? नितिन गडकरी हैं। अगला क्वेश्चन है, येलो वेस्ट आंदोलन आजकल यूरोप में चर्चा में बना हुआ है, इसका आरंभ किस देश से हुआ था? किस देश से हुआ था? फ्रांस से इसकी शुरुआत की गई थी इस आंदोलन की। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अच्छा, ये आंदोलन जो है क्यों किया जा रहा है? ईंधन कर में वृद्धि के विरोध में किया जा रहा है, ठीक है। 17 नवंबर से फ्रांस में इसकी शुरुआत की गई थी। अब यह आंदोलन पूरे यूरोप में फैल गया है, यानी यूरोपियन जो भी कंट्री है लगभग वहाँ पे यह आंदोलन छिड़ा हुआ है ईंधन कर में वृद्धि के विरोध में, ठीक है। फ्रांस आंसर है। फ्रांस के बारे में जानेंगे। सबसे पहले मैप देखिए, ये है फ्रांस, इसकी कैपिटल है पेरिस। इसके आसपास में कौन कौन सा कंट्री है? स्पेन है, इटली है, इसका बॉर्डर टच करता है, स्विट्जरलैंड है, जर्मनी है, बेल्जियम है, ठीक है। तो ये रहा फ्रांस। यहाँ के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन। 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इमैनुअल मैक्रोन दोनों को चैंपियन ऑफ the earth पुरस्कार से सम्मानित किया गया था पर्यावरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए, तो इसे भी नोट करिएगा। प्रधानमंत्री हैं फ्रांस के एडवर्ड फिलिप। मुद्रा चलती है यूरो तथा फ्रैंक, दोनों मुद्राएं चलती हैं यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक के ताजा ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 20 में भारत की वृद्धि दर कितनी रहेगी?
कितनी रहेगी भारत की वृद्धि दर? 7.5%। ऑप्शन सी राइट आंसर है। यह अनुमान लगाया है विश्व बैंक ने। अलग अलग संस्थाएं जो हैं अलग अलग अनुमान लगाती हैं, तो ध्यान में रखिएगा विश्व बैंक ने यह रिपोर्ट जारी किया है और बोला है कि 2019-20 में भारत की वृद्धि दर यानी विकास दर 7.5% रहेगी। क्वेश्चन घुमा के पूछना रहता है तो आपसे पूछ देगा कि जीडीपी दर कितनी रहेगी विश्व बैंक के अनुसार 2019-20 में। इसे जीडीपी दर भी बोल सकते हैं। तो जीडीपी दर, जीडीपी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसे ही विकास दर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अब हम वर्ल्ड बैंक के बारे में जानेंगे। इसकी स्थापना कब की गई थी? 1945 में। हेडक्वार्टर अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन में है। प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष कौन है यानी प्रेसिडेंट जिम योंग किम है। हाल ही में जिम योंग किम ने यह घोषणा किया है कि 1 फरवरी 2019 को विश्व बैंक के अध्यक्ष पद से ये हट जाएंगे। हालांकि इनका कार्यकाल अभी 3.5 वर्ष तक अभी लगभग बाकी है, लेकिन ये 1 फरवरी 2019 को अध्यक्ष पद से हट जाएंगे जिम योंग किम। विश्व बैंक के ये 12वें अध्यक्ष हैं और ये अध्यक्ष कब बने थे? 1 जुलाई 2012 को ये विश्व बैंक के अध्यक्ष बने थे। प्रेजेंट टाइम में विश्व बैंक के सीईओ हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। सीईओ मतलब मुख्य कार्यकारी अधिकारी। अगला क्वेश्चन, फेसबुक इंडिया के उपाध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? कौन बने हैं? अजीत मोहन बने हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका। हॉटस्टार के पूर्व सीईओ रह चुके हैं ये अजीत मोहन। अब ये फेसबुक इंडिया के उपाध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बन गए हैं। फेसबुक के बारे में जानिए, इसकी स्थापना कब की गई थी? 4 फरवरी 2004 को। हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है। कैलिफोर्निया कहाँ पर है? अमेरिका में है। प्रेजेंट टाइम में चेयरमैन एंड सीईओ कौन है? मार्क जुकरबर्ग हैं। ये को फाउंडर भी हैं फेसबुक के। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस ने निम्न में से किसे महिला कांग्रेस की पहली ट्रांसजेंडर राष्ट्रीय महासचिव नियुक्त किया है? किसे नियुक्त किया है? अप्सरा रेड्डी को नियुक्त किया है। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। ठीक है, अब यहाँ पे कांग्रेस का बात चल गया, यहाँ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनते हैं अक्सर एग्जाम्स में, जैसे कि कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी? तो कांग्रेस की स्थापना की गई थी 28 दिसंबर 1885 में और इसके संस्थापक कौन है? A.O. Hume है इसके संस्थापक। कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था। कब? 1885 में ही हुआ था प्रथम अधिवेशन। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया था। एक क्वेश्चन और पूछ देता है अक्सर, महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो बेलगांव अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की थी। कब? 1924 ईस्वी में महात्मा गांधी ने। ठीक है, अच्छा, प्रेजेंट टाइम में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन है? राहुल गांधी हैं और राहुल गांधी 88वें अध्यक्ष हैं, तो इसे भी आप नोट करना चाहें कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में मानव तस्करी से पीड़ित तकरीबन हर तीसरा शख्स एक बच्चा है? यानी हर 3 व्यक्ति में से एक बच्चा है मानव तस्करी से पीड़ित लोगों में। तो यह रिपोर्ट जारी किया है संयुक्त राष्ट्र ने। ऑप्शन बी राइट आंसर इसका। 142 देशों से ली गई जानकारी के अनुसार यह आंकड़ा जारी किया है संयुक्त राष्ट्र ने। इसके बारे में जानिए, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क कहाँ पर है? अमेरिका में है। महासचिव है प्रेजेंट टाइम में एंटोनियो गुटेरेस। उप महासचिव कौन है? अमीना ए मोहम्मद। तो ये तो रह गए यूनाइटेड नेशन के बारे में जानकारी। अब हम बात करेंगे यूनाइटेड नेशन के महासभा के बारे में, यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा। इसके अध्यक्ष कौन है? मारिया फर्नांडा एस्पिनोसा हैं। और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष कौन है? फ्रांसिस्को एंटोनियो कोर्टोरियल हैं। तो ये हाल ही में बने हैं। 1 जनवरी 2019 को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष बने हैं फ्रांसिस्को एंटोनियो कोर्टोरियल। ठीक है, तो ये ताज़ा करंट अफेयर है, नोट कर लीजिएगा। यूनाइटेड नेशन में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? 193 है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वैश्विक सोलर परिषद के अध्यक्ष कौन बने हैं? इसके अध्यक्ष बने हैं Pranav R Mehta. Option C right answer है इसका। प्रणव आर मेहता जो है वर्तमान में राष्ट्रीय सौर ऊर्जा महासंघ के अध्यक्ष भी हैं, इसे भी नोट करिएगा। ठीक है, GSC English में ग्लोबल सोलर काउंसिल बोलेंगे। स्थापना कब की गई थी? 2015 में। हेडक्वार्टर अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन DC में है इसका। चलिए अगला क्वेश्चन है, RBI ने डिजिटल भुगतान पर 5 सदस्यीय उच्च समिति का गठन किया है, इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? तो इसका अध्यक्ष बनाया गया है नंदन नीलेकणी को। ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका। नंदन नीलेकणी कौन है? ये इन्फोसिस के जो IT company है इन्फोसिस, उसके सह संस्थापक तथा वर्तमान में इन्फोसिस के गैर कार्यकारी चेयरमैन हैं। ठीक है, ये जो समिति है हर 3 महीने पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एक रिपोर्ट सौंपेगी। यह रिपोर्ट डिजिटल भुगतान की सुरक्षा को मजबूत करने के लिए सुझाव देगा। RBI की स्थापना कब की गई थी? 1 अप्रैल 1935 को। भारत का यह केंद्रीय बैंक है। राष्ट्रीयकरण यानी नेशनलाइजेशन कब हुआ था? 1 जनवरी 1949 को। हेडक्वार्टर मुंबई में है। प्रेजेंट टाइम में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। हाल ही में बने हैं ये गवर्नर और ये RBI के 25वें गवर्नर हैं। इसके पहले उर्जित पटेल गवर्नर थे, वे 24वें गवर्नर थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, 9 जनवरी को कहां पर खेलो इंडिया यूथ गेम के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया गया है? तो खेलो इंडिया यूथ गेम के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया गया है पुणे में। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। इसका आयोजन जो है खेल और युवा मामलों के मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। खेल और युवा मामलों के मंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में? राज्य मंत्री हैं राज्यवर्धन सिंह राठौर हैं। ठीक है, तो ये दूसरा संस्करण है। पहला संस्करण कब हुआ था? जनवरी 2018 में नई दिल्ली में हुआ था और ये दूसरा संस्करण है। पुणे कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र के बारे में जानेंगे। सबसे पहले मैप देखिए, ये रहा महाराष्ट्र। 6 राज्य और 2 केंद्र शासित प्रदेश से इसकी सीमा टच करती है। राज्यों की बात करें तो गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश तथा गुजरात। और केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो दमन एंड दीव तथा दादरा एवं नगर हवेली से इसकी सीमा टच करती है। महाराष्ट्र का गठन हुआ था 1 मई 1960 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। साक्षरता दर यानी लिटरेसी रेट है 82.34% और लिंग अनुपात है 929, यानी 1000 पुरुषों पर 929 महिलाएं, सेक्स रेशियो इसको बोलते हैं। मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस, राज्यपाल हैं सी विद्यासागर राव, कैपिटल है मुंबई। लोकसभा सीट की संख्या 48, राज्यसभा सीट की संख्या 19, विधानसभा सीट की संख्या 288, विधान परिषद भी है यहाँ पर जिसके सीट की संख्या है 78, जिलों की संख्या कुल 36 है। मुख्य न्यायाधीश हैं नरेश हरिश्चंद्र पाटिल, ये मुंबई उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। मुंबई उच्च न्यायालय के अंतर्गत एक राज्य और 2 केंद्र शासित प्रदेश और आते हैं। जैसे कि मुंबई उच्च न्यायालय जो है महाराष्ट्र में है, तो महाराष्ट्र का हुआ ही, गोवा का भी यही उच्च न्यायालय है, यानी गोवा जो आता है इसी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। और 2 केंद्र शासित प्रदेश में दादरा नगर हवेली एवं दमन एंड दीव। लोक नृत्य है महाराष्ट्र का लावणी। नेशनल पार्क है Chandoli national park, Navegaon national park तथा Sanjay Gandhi national park. Sanjay Gandhi national park Mumbai में स्थित है, महाराष्ट्र के मुंबई में। अगर बात करें संजय गांधी जैविक उद्यान यानी बायोलॉजिकल पार्क कहाँ पर है, तो वो पटना में है, बिहार की राजधानी पटना में। डैम की बात करें तो कोयना डैम कोयना नदी पर तथा उज्जैनी डैम भीम नदी पर है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी का 105वां सदस्य देश बना है? कौन सा देश? USA, United State of America. Option B right answer है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिए, 105वां सदस्य देश बना है। इसी के साथ यूएसए क्रिकेट आईसीसी संविधान के अनुसार 93वां एसोसिएट सदस्य बना है। तो आईसीसी का 105वां सदस्य बना है और आईसीसी संविधान के अनुसार 93वां एसोसिएट सदस्य भी बन गया है। अब यूएसए में घरेलू तथा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच हो सकता है। ठीक है, अब हम सबसे पहले आईसीसी के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। हेडक्वार्टर दुबई में है। यूनाइटेड अरब अमीरात की राजधानी है दुबई। चेयरमैन है आईसीसी के प्रेजेंट टाइम में शशांक मनोहर, सीईओ हैं डेविड रिचर्डसन। और आईसीसी जो है उसका मोटो यानी स्लोगन क्या है? Cricket for good. Answer USA है। यूएसए को ही अमेरिका कहा जाता है। राजधानी कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी राजधानी है। प्रेसिडेंट है प्रेजेंट टाइम में डोनाल्ड ट्रंप, ये अमेरिका के 45वें राष्ट्रपति हैं। मुद्रा चलती है यहाँ पर अमेरिकन डॉलर। अगला क्वेश्चन है, विदेश मंत्रालय में दूतावास, पासपोर्ट, वीजा और प्रवासी भारतीय मामलों के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किन्हें? संजीव अरोड़ा को। ऑप्शन सी राइट आंसर है इसका। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये विदेश सचिव नहीं बने हैं, विदेश मंत्रालय में दूतावास, पासपोर्ट, वीजा और प्रवासी भारतीय मामलों के सचिव बने हैं संजीव अरोड़ा। अच्छा, विदेश मंत्री कौन है? सुषमा स्वराज हैं। और विदेश सचिव कौन है प्रेजेंट टाइम में? विजय केशव गोखले हैं। ठीक है, संजीव अरोड़ा जो हैं ये वर्तमान में लेबनान में भारत के राजदूत हैं प्रेजेंट टाइम में, और इन्हें जो प्रवासी भारतीय मामलों के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, तो ये पदभार जो है 1 फरवरी 2019 को संभालेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, 8 जनवरी को लोकसभा द्वारा पारित 124वां संवैधानिक संशोधन विधेयक 2019 किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? आरक्षण से संबंधित है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। आप लोगों को पता चल गया होगा, हाल ही में जनरल कैटेगरी के लिए सरकार ने 10% का आरक्षण देने का फैसला किया है। कैबिनेट ने मंजूरी दे दी थी, लोकसभा में इसे पेश किया गया था, लोकसभा ने इसे तुरंत पारित कर दिया। अब जैसे मैं वीडियो बना रहा हूं तो मुझे रिपोर्ट मिली है कि राज्यसभा ने भी इसे पारित कर दिया है। तो लोकसभा ने भी पारित कर दिया, राज्यसभा ने भी इसे पारित कर दिया है। अब राष्ट्रपति के पास जाएगा, पारित हो जाएगा, उसके बाद ये कानून बन जाएगा, तो जनरल कैटेगरी वालों को 10% का आरक्षण मिलेगा। ठीक है, अब यह विधेयक जो है सामान्य श्रेणी में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को 10% का आरक्षण देगा। और इसका एक और शर्त है। शर्त क्या है? 8 लाख रुपए से कम सालाना इनकम हो तथा 5 एकड़ भूमि से कम भूमि हो, उसे ही 10% का आरक्षण मिलेगा जनरल कैटेगरी वालों को। इसमें ब्राह्मण आ रहे हैं, राजपूत भी आ रहे हैं और मुस्लिमों के भी कुछ तबके आ रहे हैं, जैसे कि शेख, सैयद, मुगल, ठीक है, ये सब भी इसी जनरल कैटेगरी में आ रहे हैं। तो इन सभी को नोट कर लीजिएगा जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें बता रहा हूँ। यह विधेयक डायरेक्ट भर्ती तथा उच्च शिक्षा संस्थानों में प्रवेश के लिए आरक्षण प्रदान करेगा। यह विधेयक भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 में संशोधन करता है, अनुच्छेद 15 में, तो ये भी ध्यान में रखिएगा।
तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए कल के क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, निम्न में से किसने मिश्रित जोड़ी में हॉपमैन कप जीता है? रोजर फेडरर तथा बेलिंडा बेनकिक की जोड़ी ने हॉपमैन कप जीता है और ये जोड़ी स्विट्जरलैंड की है। सभी लोगों ने आंसर सही दिया था। दूसरा क्वेश्चन था, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में केरल की रैंक क्या है? केरल 22वें स्थान पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से। इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था। अब चलिए आज का क्वेश्चन है, पहला है, विश्व बैंक के अध्यक्ष जिम योंग किम ने 1 फरवरी 2019 को अपना पद छोड़ने की घोषणा की है। वे विश्व बैंक के अध्यक्ष कब बने थे? दूसरा क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार के हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर दीजिए, कल के वीडियो में इसका आंसर बता दूंगा। जो लोग नए हैं, डेली, वीकली और मंथली करंट अफेयर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप डेली PDF हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई भी सुझाव सजेशन हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर लिखिए।